दोस्तों अगर आपकी फेसबुक आईडी एंड इंस्टाग्राम आईडी आपस में लिंक्ड है, आपस में दोस्तों कनेक्टेड है, बट दोस्तों आप उसे अब डिस्कनेक्ट करना चाहते हो, अनलिंक करना चाहते हो, तो don't worry दोस्तों, आप बिल्कुल ही सही जगह पे आए हो। बस आपको वीडियो में कुछ नहीं करना है, बस वीडियो में एंड तक बने रहना है एंड वीडियो में जो जो स्टेप्स वगैरह मैंने बताने वाला हूँ बस उस स्टेप को अच्छी तरह से देखना है। एंड बाद में दोस्तों अगर वीडियो आपके लिए यूजफुल लगे, आपको अगर किसी तरह से हेल्प करे, तो बस आप दोस्तों थोड़ा दबा के हिला लेना subscribe button and bell icon button को,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
बस आपको इतना ही करना है। तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करता हूँ, करता हूँ वीडियो को फटाक से स्टार्ट। दोस्तों इंस्टाग्राम और फेसबुक को अनलिंक करने के लिए, डिस्कनेक्ट करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल एक प्रोसेस है। सबसे पहले दोस्तों आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद नेक्स्ट आपको अगर आपके इंस्टाग्राम ऐप में दोस्तों आपका आईडी लॉगिन है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने आईडी को इंस्टाग्राम के साथ लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद नीचे दोस्तों आपको आपका प्रोफाइल का आइकॉन देखने को मिल रहा है, इस आइकॉन पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पे दोस्तों राइट के टॉप साइड में आपको थ्री लाइन्स बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सिंपली से दोस्तों आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस खुल के आ जाएगी। तो सबसे पहला एक ऑप्शन आपको दिख रहा है सेटिंग, तो सिंपली से आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना होगा। सेटिंग पे आप जैसे ही दोस्तों यहाँ पे क्लिक कर देते हो, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने फिर से बहुत सारे ऑप्शंस खुल के आती है। बट दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को, ऐड के जस्ट नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है अकाउंट, तो सिंपली से आपको अकाउंट पे क्लिक करना है। एंड अकाउंट्स पे जैसे ही क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पे आपको एक सेटिंग चूज करना होगा, जो कि दोस्तों आपको जस्ट नीचे के थर्ड नंबर में आपको यहाँ पे देखने को मिला है शेयरिंग टू अदर ऐप। तो सिंपली से दोस्तों शेयरिंग टू अदर ऐप पे आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों आपने जिस जिसके साथ यहाँ पे लिंक कर रखा है अपने इंस्टाग्राम आईडी का, वो सारा चीज निकल के आ जाएगा। तो सिंपली से यहाँ पे आपको दिख रहा है फेसबुक के साथ मेरा यहाँ पे फेसबुक पे नाम दिख रहा है एंड वो लिंक्ड है, यहाँ पे आपको ब्लू टिक दिख रहा होगा। बट ट्विटर, थंबनेल, इस तरह का जो भी और भी सोशल मीडिया है वहाँ से कनेक्ट नहीं है, बस मेरा फेसबुक से कनेक्ट है। तो आपको सिंपली से फेसबुक से ही डिस्कनेक्ट करना है। तो सिंपली से अपने यहाँ पे जो भी आपका प्रोफाइल है फेसबुक पे, यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो आपका जो भी फेसबुक आईडी है वो आपके सामने निकल के आ चुका है। यहाँ पे फेसबुक भी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों आपको दो ऑप्शन दिख रहा है, your Instagram story, your Instagram post. तो यहाँ से अगर दोस्तों एक बात बोलना चाहूँगा, अगर दोस्तों आप सिर्फ इसलिए अपने फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम को अनलिंक करना चाहते हो ताकि दोस्तों आप जहाँ फेसबुक पे कुछ लगाते हो तो वो इंस्टाग्राम पे लग जाता है, इंस्टाग्राम पे कुछ लगाते हो तो फेसबुक पे वो पोस्ट लग जाती है, बस उसी कारण से दोस्तों अगर आप इस दोनों को अनलिंक करना चाहते हो तो उससे सिंपल दोस्तों यहाँ पे जो आपको दो ऑप्शन देखने को मिला, एक स्टोरी वाला एक पोस्ट वाला। सिंपली से दोस्तों जैसे देख सकते हो मेरा ऑफ है, तो आप इसे ऑफ कर लेगो तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। जो चीज़ आप फेसबुक पे लगाओगे वो इंस्टाग्राम पे नहीं पोस्ट होगा एंड जो चीज़ आप इंस्टाग्राम पे लगाओगे वो फेसबुक पे नहीं पोस्ट होगा। तो देख लेना अपने अकॉर्डिंग। अगर आपका कोई और यहाँ पे सिचुएशन है उस कारण से आप डिस्कनेक्ट करना चाहते हो, तो आगे चले मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद यहाँ पे डिस्कनेक्ट करने के लिए आपको करना क्या होगा, नीचे में दोस्तों आपको अकाउंट सेंटर देखने को मिल रहा है, तो सिंपली से यहाँ पे आप अकाउंट सेंटर पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने दोस्तों आपका प्रोफाइल खुल गया जाएगा, जहाँ आप देख सकते हो अकाउंट एंड प्रोफाइल। तो सिंपली से दोस्तों आपको अकाउंट एंड प्रोफाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका देख सकते हो आपका फेसबुक आईडी वहाँ पे ऊपर में लिखा हुआ फेसबुक, मेरा जो भी नाम है वो लिखा हुआ है। सिंपली से आपको फेसबुक पे यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक बटन दिख रहा है रिमूव, रिमूव फ्रॉम अकाउंट सेंटर। तो जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे आपका दोस्तों जो यहाँ पे फेसबुक अकाउंट है वो दोस्तों इंस्टाग्राम से अनलिंक हो जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ, रिमूव फ्रॉम अकाउंट सेंटर पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कुछ लिखा वगैरह आ रहा है, तो वो चीज़ अपने अकॉर्डिंग पढ़ सकते हो, मुझे नहीं, कुछ खास यहाँ पे नहीं देखने को मिला। बस सिंपली से आप यहाँ पे कंटिन्यू, कंटिन्यू कर सकते हो डिस्कनेक्ट करने के लिए फेसबुक एंड इंस्टाग्राम को। तो सिंपली से मैं कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करता हूँ एंड फिर से यहाँ पे एक बार कंफर्मेशन कर दिया कि रिमूव फेसबुक, फेसबुक जो भी मेरा यूजर नेम है वो लिखा है। सिंपली से दोस्तों यहाँ पे मैं रिमूव कर देता हूँ। जैसे मैं रिमूव पे क्लिक करता हूँ दोस्तों यहाँ पे जो मेरा फेसबुक आईडी है नीचे आप देख पा रहे हो दोस्तों मेरा फेसबुक आईडी जो भी नाम है वो रिमूव देखने को मिला लिखा हुआ। तो यहाँ पे सिंपली जैसे ही आप ये स्टेप कर लेते हो आपका फेसबुक आईडी एंड दोस्तों आपका इंस्टाग्राम आईडी सिंपली से अनलिंक हो जाएगा।
I hope कि दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुआ होगा एंड आप सीख गए होंगे किस तरह से फेसबुक एंड इंस्टाग्राम को अनलिंक किया जाता है एंड डिस्कनेक्ट किया जाता है। ये बात आप अच्छी तरह से सीख गए होंगे एंड आप दोस्तों आप खुद से भी अपने फेसबुक एंड इंस्टाग्राम को अनलिंक कर सकते हो एंड डिस्कनेक्ट कर सकते हो। तो साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो भी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, because दोस्तों इस चैनल पर आपको इसी तरह के यूजफुल एंड हेल्पफुल वीडियोस मिलती रहती है। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इस तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।